तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों से भारतिय डाक यानि इंडियन पोस्ट के बारे में पोस्ट ओफिस की एक ऐसी सेविंग स्किम के बारे में बात करने वाला हूँ जहां पे आपको अट्रेक्टिव रेट ओफ इंटरेस्ट तो मिलते ही मिलते हैं साथ के साथ में मिलती है सेवटी और गॉवर्मेंटकी सिक्यॉरिटी भी इस सेविंग स्किम के अंदर आपको अट्रेक्टिव रेट ओफ इंटरेस्ट यानिule 1.5-1.7 परसन तक के rate of interest मिल सकते हैं अगर आप इसके अंदर पैसे को invest करना चाते हैं भारत के कौन-कौन से राज्य के लोग इसका फाइदा उठा सकते हैं इसके बारे में जानेंगे साथ के साथ में यहां पे minimum और maximum account holding fees यानि amount कितना है वो भी जानेंगे और साथ के साथ में आपको किस प्रकार के दस्तावेजों की जरूरत होती है यानि documentation आपको कौन-कौन से देने होंगे इस account को open करने के लिए इन सब चीजों के बारे में आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं उमीद है वीडियो आपको पसंद आएगा बहुत हो क्या हाल चाल दोस्तों अगर आप थमनिल देख करके इस वीडियो में आये हैं तो बिल्कुल सही जगा पे आये हैं इस वीडियो में दी गई उस वीडियो को बिना किसी देरी और बिना किसी डिले के तो मेरा नाम है देनेश दोस्तों मेरा नाम है देनेश और आप देख रहे हैं परना चाहते हैं तो उसके लिए हमने वीडियो अलड़ी बना चुका है रिकरिंग डिपेजिट के लिए भी वीडियो बना दिया है आज हम बात करने वाले हैं नैशनल सेविंग टाइम डिपॉजिट यानि टीडी यानि टर्म डिपॉजिट के बारे में यहां पे आपको ऑप्शन यह होता है कि अगर आप प को ओपन कर सकते हैं 100 रुपीस के मल्टीपल में कितना भी पैसा आप इसके अंदर डिपॉजिट करा सकते हैं कोई भी लिमिट आपको यहां पर देखने को नहीं मिलती जैसे कि कई सारी सेविंग से जहां पर आपको एक लिमिट लगा दी जाती है कि आप डेड़ लाक बाकी बैंक के हिसाब से अगर देखें तो एक परसंट या डिल परसंट से भी जादा रेट ओफ इंटरस आपको यहां पर देखने को मिल रहा है अगर बैंक के अंदर एक साल के अगर फिक्स दिपॉजिट अगर आप कराते हैं तो वहां पे आपको तकरीबन पांच तक के ही रेट ओफ इंटरस मिलते हैं वहीं अगर आप फिक्स दिपॉजिट कराते हैं एक साल के लिए पोस्ट ऑफिस के अंदर तो 6.8 परसंट तक के अट्रेक्टिव रेट ओफ इंटरस आपको देखने को मिलते हैं दो साल की फिक्स दिपॉजिट के ऊपर आपको साल के लिए जाते हैं तो 7.7% के rate of interest आपको मिलेंगे और वहीं आगर आप 5 साल के लिए fix deposit कराते हैं तो 7.5% तक के attractive rate of interest आपको मिलते हैं और यूजली अगर आप compare करेंगे ना इसको बैंक के हिसाब से तो बैंक के हिसाब से post office इस आपको कई सारे अच्छे rate of interest प्रवाइट करा रहा है अब बात करेंगे silent features की जो कौन लोग इस account को open कर सकते हैं कोई भी single adult इस account को open कर सकता है joint account भी open किया जा सकता है दो या दो से अधिक adult मिलकर कि इस account को open करना चाहें तो यह अपने joint account भी कर सकते हैं कोई भी guardian अपने बेटा ये बेटी के नाम पे जिसकी उमर 10 साल है उसके नाम पे भी इस account को open किया जा सकता है any number of account can be open यहाँ पे कोई भी limitation आपके साथ नहीं है कि आपको सिर्फ एक ही account open करना है या फिर आप कितने भी account open करना चाहें आप 2 account open करना चाहते हैं 2 account open कर सकते हैं अगर आप 5 account open करना चाहें तो 5 account भी आप यहाँ पे open कर सकते हैं account type के अगर मैं बात करूँ तो आप 1 साल के लिए 2 साल के 3 साल और 5 साल के account open कर सकते हैं चार साल का account आप यहां पे open नहीं कर सकते minimum बताया है मैंने जैसे कि 1000 रुपे maximum कोई भी limit नहीं है कितना भी पैसा invest कर सकते हैं 100 रुपीस के multiple के अंदर साथ के साथ में payable आपको payout जो होता है payout जो interest payout जो है आप annually निकालना चाहे है जो annually निकाल सकते है और इसी पैसे को अगर आप quarterly payout लेना चाहते है तो quarterly payout का option भी आपको यहां पे देखने को मिल जाता है और यहां पे अगर मैं बात करूँ the annual interest जो होगा आपका वो credit कर दिया जाएगा आपके saving account के अंदर बड़ी आसानी पे कोई भी दिक्तत बिना परेशानी के साथ के साथ में अगर मैं maturity की बात करूँ तो maturity अगर आप एक साल का plan चूज किया तो एक साल में maturity हो जाएगी दो साल का plan तीन साल का पांस साल का plan जो भी आप चूज करेंगी उसके according आपकी maturity आपको मिल जाएगी extension आप करना चाहें तो आप इसके अंदर extend भी कर सकते हैं एक साल के अकाउंट को दो साल में और दो साल के अकाउंट को तीन साल या पास साल के अंदर आप convert करा सकते हैं साथ के साथ में अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे TDS तो TDS as per the government rule के according आप यहाँ पे TDS का फाइदा ले सकते हैं premature closer भी आप यहाँ पे करा सकते हैं अगर आपको कभी ऐसा लगता है कि आपको पैसे की जरूरत है तो 6 मन्त के बाद में आप इसका premature closer भी करा सकते हैं जिसके उपर आपको कुछ penalty पे करनी होती है अब penalty क्या रहेगी वो रहेगी 2% अगर आप इसको close कराते हैं समय से पहले तो 2% आपको deduct कर दिया जागा pledge का account प्लेज और TDS account का option भी आपको यहाँ पे मिल जाता है जब कभी भी आप इस account के उपर कोई loan लेना चाहते हैं definitely loan का benefit भी आपको इसके उपर देखने को मिल जाएगा और इसी तरीके से यहाँ पे सारी की सारी चीज़े आप यहाँ पे देख सकते हैं और यह information मैंने जो भी बताई है वो post office की official website पे आकर के बताई है मैंने अपनी तरफ से कुछ भी नहीं बताया इसी तरीकी के और भी interesting videos हमने अपने चैनल के उपर upload की हैं आप description में जाकर के उनके link पे या i button के उपर जाकर के उनका link से देखकर के हमारे channel पे विजिट करके उन videos को भी देख सकते हैं उमीद है दोस्तों आपको यह video पसंद आया होगा अगर आपको यह video पसंद आया तो ज़रूर से आप इस video को like कीजिए share कीजिए इस video को अपने दोस्तों रिस्तेदारों के साथ में channel subscribe करके bell icon प्रेस करना मत पूलेगा और दोस्तों अगर आप हमें बताना चाहें तो आप हमें बता सकते हैं के भारत के कौन से राज्य से आप इस video को देख रहे हैं जिससे हमें पता चल सके आप भारत के कौन से राज्य से इस video को देख रहे हैं और आपके राज्य की आपके जिले की आपके गाउं की video लेकर के हम आ सके जो भी सरकार के द्वारा launch करी जाती हैं नई सेविंग इसके आप तक हम मिस्टर कश्य यूटूब चैनल के माध्यम से सबसे पहले पहुचा सके मैं मिलता हूँ ऐसे किसी इंट्रोस्टिंग वीडियो में जैहिंद वंदे मातरम